नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Harshit Choubey और आज हम बात करने वाले हैं Rajasthan और लखनऊ के बीच जो मैच खेला जाने वाला है उसके बारे में। पूरी पॉसिबल इलेवन डिस्कस करेंगे। हर एक प्लेयर के बारे में मैं आपको बताऊंगा किस प्लेयर को किस कंडीशन में ट्राई करना है, कौन से इंपॉर्टेंट प्लेयर हैं, सब कुछ आपको वीडियो के अंदर मिलने वाला है। और साथ ही साथ दोस्तों मैं आपको बता देता हूं, अगर वीडियो में लास्ट तक बने रहोगे तो यहाँ पे दोस्तों आपको पता चलेगा कि जीएल में कौन से फिक्स प्लेयर हमें लगभग ट्वेंटी टीम्स में रखने हैं, साथ ही साथ कौन सा डिफरेंट जीएल का कैप्टन होगा। लास्ट मैच आपको याद होगा Rajasthan का जब लास्ट मैच आया था, Sanju Samson को मैंने बताया था कि इनको कैप्टन कर सकते हैं, साथ ही साथ हेटमायर भी काफी बढ़िया चॉइस होंगे। और आपने देखा लास्ट जो आरआर का मैच था, खतरनाक वो मैच था। आज के मैच के बारे में लो सिलेक्शन परसेंटेज के कौन से प्लेयर हैं जिन्हें हम ट्राई करें तो हमारी एक तरफा विनिंग हो जाएगी, सब कुछ आपको वीडियो के अंदर मिलेगा। वीडियो अगर पूरा एंड तक देखते हो तो अपनी एक बेहतरीन टीम क्रिएट कर सकते हो। और साथ ही साथ वीडियो के लास्ट में मैं भी अपनी टीम आपको बताने वाला हूं, मेरी टीम क्या होने वाली है। पिछले मैचेस के बारे में भी बता देता हूं, जो पहली बार आया उसको बता देता हूं कि भाई पिछले अगर दस मैचेस उठा के देखोगे तो दस मैच से हमने छः से सात मैचेस में एक तरफा क्लीन क्लीन स्वीप किया है और कुछ मैचेस हम विन नहीं कर पाए। वो डेफिनेटली दस में से दस कोई विन नहीं कर पाता है, लेकिन काफ़ी बढ़िया हमारा प्रॉफिट हो रहा है। आपको कैसे पता चलेगा हमारा प्रॉफिट अच्छा हो रहा है, उसके लिए भाई आपको टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करना है। ये वाला टेलीग्राम चैनल अगर ज्वाइन करते हो तो इसका क्या फ़ायदा है, यहाँ पे दोस्तों आपको मिलेगी फाइनल टीम जो आपकी विनिंग में बहुत ज़्यादा हेल्प करेगी। लगातार हमारा काफ़ी अच्छा प्रॉफिट हो रहा है तो आपका भी अच्छा प्रॉफिट होने वाला है। टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लेना, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। साथ ही साथ अगर फर्स्ट कमेंट ओपन करोगे तो फर्स्ट कमेंट पे भी जो पिन कमेंट होगा वहां पे आपको टेलीग्राम का लिंक मिल जाएगा। अगर सिंपली उस पर टैप करते हो तो टेलीग्राम पे पहुंच जाओगे। आ जाओ टेलीग्राम पे, आपको फाइनल टीम मिलेगी। इसके अलावा दोस्तों हम मैच के बारे में बात करेंगे। शुरुआत में मैं आपको बता देता हूं मेरा इन्वेस्टमेंट कहां पे होता है, मेरा प्रॉफिट किस ऐप में हो रहा है। भाई मेरा इन्वेस्टमेंट रहता है BalleBaazi ऐप के अंदर। BalleBaazi में काफ़ी बढ़िया प्रॉफिट हमें देखने को मिलता है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे दोस्तों हमें कॉम्पिटिशन काफ़ी कम देखने को मिलता है। और यहाँ पे आप देख रहे हैं अगर आप डिपॉजिट करते हैं वन थाउजेंड रुपीज़ तो आपको अच्छा खासा बोनस भी मिलेगा। थर्टी नाइन IPL आप कोड यूज़ करोगे तो आपको जीएल का एक मेगा टिकट फ्री में मिलेगा। जीएल फ्री में ज्वाइन कर सकते हो, हंड्रेड परसेंट तक बोनस यूज़ होता है। और जीएल की खासियत बता देता हूँ, यहाँ पे जीएल खेलने में क्या फ़ायदे हैं। भाई यहाँ पे पच्चीस टीम तक लगा सकते हो, बाकी किसी ऐप में जाओगे तो बीस टीम से ज़्यादा आप नहीं लगा सकते। यहाँ पे ग्रैंड लीग में आप पच्चीस टीम लगा सकते हो, जितनी ज़्यादा टीम्स लगाओगे उतना ज़्यादा चांसेस है कि आप जीएल विन कर जाओ। मैं भी आपको टीम प्रोवाइड करूँगा। इसके अलावा दोस्तों आपको बता देता हूँ भाई यहाँ पे काफ़ी बढ़िया कॉन्टेस्ट चलते हैं, आपको भी पता है जीएल रोज नहीं आती है, तो हम स्मॉल लीग में भी कुछ इन्वेस्टमेंट अपना रखते हैं और स्मॉल लीग में बहुत बढ़िया कॉन्टेस्ट चल रहा है। ये देखो लोएस्ट कमीशन के साथ अलग अलग टाइप के कॉन्टेस्ट है, जो आपको सुटेबल लगे आप उसको ज्वाइन कर सकते हैं और अच्छा प्रॉफिट कमा सकते हैं। टीम आपको टेलीग्राम पे मैं दे ही दूंगा। चलिए दोस्तों पिच रिपोर्ट के बारे में बात कर लेते हैं। और आपको पता होना चाहिए ये पहला मैच खेला जाने वाला है इस साल का सवाई जयसिंह सवाई मानसिंह स्टेडियम में, जो कि jaipur में है, Rajasthan का होम ग्राउंड होने वाला है। इस साल ये पहला मैच है तो यहाँ पे दोस्तों पिच रिपोर्ट को प्रेडिक्ट कर पाना थोड़ा सा मुश्किल है, लेकिन लास्ट जो ईयर मैचेस हुए थे उसके अकॉर्डिंग हम प्रेडिक्ट करने की कोशिश करेंगे। लास्ट ईयर के दोस्तों अगर बात करें तो यहाँ पे बैटिंग सरफेस हमें देखने को मिली थी। एक बार फिर से बैटर्स को थोड़ी सी हेल्प रहेगी और साथ ही साथ बता देता हूँ बॉलर्स को भी कुछ मदद मिलने वाली है। कौन से बॉलर्स होने वाले हैं वो हम आगे बात करेंगे। पिच रिपोर्ट फिलहाल इतना कह रही है कि बैटर्स के लिए पिच रिपोर्ट थोड़ा सा सपोर्ट करेगी, बैटिंग फ्रेंडली पिच होगी। यहाँ पे दोस्तों हम देख लेते हैं वेन्यू स्टैट्स की यहाँ पे क्या हुआ है। यहाँ पे भाई पंद्रह मैचेस जीते हैं टीम बैट फर्स्ट ने और थर्टी टू मैचेस जीते हैं टीम बैट सेकंड ने फोर्टी सेवन मैचेस से, 47 मैचेस मैच से। तो यहाँ पे क्या हो सकता है, चेजिंग वाली टीम एक बार फिर से आपको जीतते हुए नजर आएगी। चेजिंग प्रेफरेबल है, चेजिंग वाली टीम ही जीतते हुए नजर आती है। एवरेज फर्स्ट इनिंग स्कोर के बारे में बात करें 158 है, लेकिन मेरे हिसाब से इससे थोड़ा सा बढ़ा हुआ हमें नजर आ सकता है। 170 से 180 के बीच स्कोर हमें नजर आएगा, क्योंकि लखनऊ की बैटिंग भी काफ़ी स्ट्रांग है। और अगर हम बात करें Rajasthan की तो आपको भी पता है Rajasthan तो बहुत बढ़िया कर रही है बैटिंग से, 200 भी किए, शायद दो बार उन्होंने इस साल भी 200 किए हैं। तो Rajasthan की बैटिंग आज इस मैच में भी कमाल की देखने को मिलने वाली है। हाईएस्ट स्कोर देख सकते हो 197 Rajasthan ने ही किया है इस ग्राउंड पे और लोएस्ट 92 बनाया हुआ है मुंबई इंडियंस ने। तो यहाँ पे दोस्तों हम क्या इससे प्रेडिक्ट कर सकते हैं, स्कोर आपको 160 से 180 के बीच देखने को मिलेगा। कोई भी टीम बैटिंग करेगी, दोनों की बैटिंग स्ट्रांग है। बॉलिंग में कंपैरिजन करें, Rajasthan की बॉलिंग थोड़ी सी ज़्यादा स्ट्रांग है, क्योंकि वहाँ पे आपको बोल्ट देखने को मिलेंगे, वहाँ पे आपको चहल देखने को मिलेंगे, वहाँ पे आपको अश्विन भी देखने को मिलेंगे। काफ़ी बढ़िया Rajasthan की बॉलिंग है। आगे बढ़ते हैं और देख लेते हैं वेन्यू के क्या स्टैट्स है, वेन्यू पे क्या हुआ है। आपको मैंने ऑलरेडी बता दिया है, यहाँ पे इस साल तो कोई मैच नहीं खेला गया है, लेकिन लास्ट ईयर एक मैच खेला गया था। लास्ट ईयर भी नहीं खेला है दोस्तों यहाँ पे, जैसा जैसा मैं देख रहा हूँ लास्ट ईयर भी नहीं है, पिछले तीन साल से मैचेस नहीं हुए सवाई मानसिंह स्टेडियम में। तो यहाँ पे तीन साल पहले वाला जो मैच था उसमें देख सकते हो 160 बनाए हुए थे सनराइजर्स हैदराबाद ने और आरआर ने उसको ईजिली चेस कर लिया था। उसके बाद आरआर ने बनाए थे 191, दिल्ली कैपिटल्स ने चेस कर लिया था, मुंबई ने बनाए थे 161, आरआर ने चेस कर लिया था। तो यहाँ पे दोस्तों पिछले जो तीन मैचेस हुए तीन से चार साल पहले हुए, जिन जिसमें चेजिंग वाली टीम आसानी से चेज करते हुए नजर आई है। तो एक बार फिर से चेजिंग ही टीम करना चाहेगी और स्कोर भी आप देख सकते हैं डिसेंट स्कोर 160 से 180 के बीच रहेगा और इतना ही रहने वाला है। हालांकि दोस्तों मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूं, एकदम एक्यूरेट पिच रिपोर्ट बताना थोड़ा सा मुश्किल है, क्योंकि पिछला मैच आप भी देख रहे हैं हमारे पास चार साल पहले के स्टैट्स है, तो चार साल में काफ़ी कुछ पिच में चेंजेस हमें देखने को मिलेंगे। तो ऑफिशियल जब पिच रिपोर्ट आएगी उसके अकॉर्डिंग मैं आपको टेलीग्राम पे बता दूंगा पिच किसको सपोर्ट कर रही है, किसे हमें ज़्यादा ट्राई करना है। यहाँ पे देख सकते हो विकेट सेक्शन में पेसर्स ने सात विकेट निकाले हैं, स्पिनर्स ने चार विकेट्स निकाले हैं, पेसर्स ने पांच विकेट, स्पिनर्स ने चार विकेट, पेसर्स ने चार विकेट, स्पिनर्स ने पांच विकेट। तो यहाँ पे दोस्तों ऐसा कुछ खास हमें नजर नहीं आ रहा है कि पेसर्स को ही विकेट मिलेंगे या स्पिनर्स को विकेट मिलेंगे। यहाँ पे दोस्तों क्वालिटी बॉलर्स को विकेट मिलने वाले हैं। तो क्वालिटी जो बॉलर्स है दोनों ही टीम के पास बढ़िया बॉलर्स है, क्वालिटी के कुछ बॉलर्स देखने को मिलेंगे दोनों ही टीम के अंदर।
उनको आप अपनी टीम में ट्राई कर सकते हैं, वही आपको विकेट्स निकालते हुए नजर आएंगे। अब दोस्तों हम आगे बढ़ते हैं। चलिए दोस्तों अब हम बढ़ते हैं हेड टू हेड की तरफ। दोनों ही टीम के बीच जितने भी मैचेस खेले गए हैं, कौन सी टीम का पलड़ा थोड़ा सा भारी हमें होता हुआ नजर आया। पिछले साल दोनों टीम के बीच दो मैच खेले गए थे, दोनों ही मैचेस आरआर ने जीते थे। आपको भी पता है लास्ट ईयर आरआर फाइनलिस्ट थी और फाइनलिस्ट भाई फाइनलिस्ट ऐसे ही तो बनी नहीं होगी, काफ़ी सारी टीम्स को उसने हराया था। यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं आरआर ने दोनों मैचेस जीते थे। लास्ट ईयर ही एलएसजी इंट्रोड्यूस हुई है जिसमें उन्होंने कोई भी मैच नहीं जीता था। लास्ट ईयर के मैचेस देख सकते हो, आरआर ने 178 बनाए थे, लखनऊ उसको चेज नहीं कर पाई थी, और आरआर ने 165 बनाए थे, लखनऊ उसको भी चेज नहीं कर पाई थी। लास्ट ईयर जो हेड टू हेड मैचेस हुए दोनों बार आरआर ने फर्स्ट बैट किया और उसको डिफेंड करने में कामयाब रही है। और मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया आरआर की बॉलिंग तगड़ी है, अगर बढ़िया स्कोर बना देते हैं 180 से 190 के बीच तो उसको डिफेंड करने की भी काबिलियत रखते हैं। यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं जायसवाल ने 41 किए हुए थे, जायसवाल इंपॉर्टेंट है। दीपक हुड्डा आज के मैच में इग्नोर होने वाला प्लेयर, लास्ट के मैचेस में आप देख सकते हो दोनों मैचेस में बढ़िया पारी खेल के दी थी। डिकॉक भी खेले थे लास्ट मैच में, लेकिन फाइनली आरआर ने मैच जीत लिया था। ये तो दोस्तों हेड टू हेड के बारे में बात हो गई। अब हम चलते हैं प्लेइंग 11 की तरफ, कौन से प्लेयर खेलने वाले हैं और कौन से प्लेयर इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे दोस्तों हम बात कर लेते हैं Rajasthan रॉयल्स से। काफ़ी बढ़िया टीम है, बैटिंग भी काफ़ी अच्छी हो रही है। प्लेइंग 11 में मुझे कोई चेंजेस नज़र नहीं आ रहे हैं, प्लेइंग 11 सेम होने वाली है और आप देख सकते हैं सारे ही प्लेयर्स थोड़े बढ़िया फॉर्म में। यहाँ पे मैं चाह रहा हूँ रियान पराग की जगह किसी दूसरे प्लेयर को भी मौका मिलना चाहिए। रियान पराग को मौका मिलता है, कुछ नहीं करते हैं, बड़े शॉट्स लगाते हैं, जल्दी आउट हो जाते हैं, तो कोई हो सकता है कोई डिफरेंट, अगर Sanju Samson सोच, सोच रहे हो और उनके पास कोई डोमेस्टिक प्लेयर डिफरेंट हो तो उसको यहाँ पे ट्राई करें। इसके अलावा कोई चेंजेस हमें देखने को फिलहाल तो नहीं मिलने वाले हैं। आगे बढ़ते हैं और दोस्तों बात कर लेते हैं रिसेंट फॉर्म के बारे में, किसका कैसा फॉर्म चल रहा है और किसको हमें ट्राई करना है। जॉस बटलर, भाई बटलर का इस वेन्यू पर एवरेज 54 का है, ओवरऑल एवरेज भी देख सकते हो 39 का। टूर्नामेंट भी काफ़ी अच्छा जा रहा है, अगर टूर्नामेंट के बारे में बात करें बढ़िया किया है, 250 भी मारी हुई है लास्ट के चार मैचेस में। लास्ट मैच में सब लोग इनको कैप्टन कर रहे थे, हमने इनको कैप्टन नहीं किया था क्योंकि पता था जीटी से मैच है, मोहम्मद शमी ले जाएंगे या राशिद खान ले जाएंगे। लेकिन आज वाले मैच में अगर बात करें भाई बटलर कुछ ना कुछ तो आज के मैच में करने वाले हैं, क्योंकि लखनऊ के पास मार्क वुड और रवि बिश्नोई के अलावा कोई तीसरा बॉलर हमें देखने को नहीं मिल रहा है जो इनका विकेट ले जाए। मार्क वुड भी फर्स्ट ओवर तो लेके नहीं आते, पावर प्ले में एक आध ओवर होगा। और रवि बिश्नोई भी आपने देखा लास्ट मैच में सही से उनका यूटिलाइजेशन नहीं किया राहुल ने, रवि बिश्नोई भी थोड़ा सा बाद में ही बॉलिंग करते हुए नजर आएंगे। तो बटलर के सामने खतरा कोई नहीं है, बटलर ही खुद खतरा है आज के मैच में। बटलर आज के मैच में बेहतरीन कर सकते हैं, एक बार फिर से बहुत बढ़िया चॉइस है। कैप्टन नहीं करना है मत करो, वाइस कैप्टन कर सकते हो, कैप्टन एक ऑलराउंडर के साथ जा सकते हो, जिसके बारे में मैं आपको आगे बताऊंगा। यशस्वी जायसवाल के बारे में बात करें, फॉर्म काफ़ी अच्छा चल रहा है, लेकिन भाई यंग प्लेयर है और मार्क वुड इनको तो डेफिनेटली आउट कर ही सकते हैं आसानी से। मार्क वुड नहीं तो आवेश खान भी आपको देखने को मिलेंगे जो इनका विकेट ले जा सकते हैं। तो यशस्वी जायसवाल को कब ट्राई करना है? फर्स्ट बैट में ट्राई कर लेना, सेकंड बैट में फर्स्ट बॉल में ट्राई कर लेना, सेकंड बैट में तो फिर हम हेटमायर के साथ भी जा सकते हैं। हेटमायर भी काफ़ी अच्छी चॉइस है। इसके अलावा दोस्तों Sanju Samson के बारे में बात करें, लास्ट मैच में इनको बताया था मैंने डिफरेंशियल पिक है भाई, कैप्टन जीएल में ट्राई कर लेना। कोई बहुत सारे कम लोग इनको ट्राई कर रहे थे क्योंकि यहाँ पे आप देख रहे हो उसके पहले डबल जीरो किया था, दो मैचेस में जीरो जीरो पे आउट हो गए थे। लास्ट मैच में ताबड़तोड़ पारी खेली, साठ रन बनाए और मैच में जीतने की वजह भी यही थे, जीटी से वो मैच था, इजीली जीत लिया था। हेटमायर ने भी अच्छी पारी खेली थी। एक बार फिर से Sanju Samson से डिसेंट स्कोर एक्सपेक्ट कर सकते हो, 20 प्लस रन बना के देंगे। साथ ही साथ विकेट कीपिंग करते हैं तो वहां से भी कुछ पॉइंट्स आपको निकाल के देते हैं। रियान पराग बिल्कुल भी फॉर्म नहीं चल रहा है, प्लेयर ने बिल्कुल भी अच्छा नहीं किया और मैं बोल रहा हूँ कि भाई दूसरे प्लेयर को भी मौका दिया जा सकता है, हो सकता है रियान पराग आज के मैच में ना खेलें। शिमरन हेटमायर बैटिंग मिल जाए तो भाई प्लेयर फोड़ देता है। पिछले चार से चार मैचेस उठा के देखो, तीन मैचेस में not out रहे हैं, लास्ट मैच टीम को भी जिता दिया है। एक बार फिर से हेटमायर बड़ी पारी खेल सकते हैं, फर्स्ट बैट में भी मौका मिल ही जाता है, इतने तो डेथ ओवर्स में विकेट गिर ही जाते हैं। फर्स्ट बैट में भी सोच सकते हो और सेकंड बैट में हालांकि थोड़ा सा रिस्की रहते हैं, सेकंड बैट में कई बार बैटिंग उतनी ज़्यादा नहीं मिलती है, not out भी देख रहे हो कितनी बारी not out रहे हैं। सेकंड बैट में यशस्वी जायसवाल के साथ जा सकते हो, अदरवाइज फिर शिमरन हेटमायर भी आज के मैच में फिर से अच्छी चॉइस होंगे। यहाँ पे दोस्तों ध्रुव जुरेल के बारे में बात करें, ज़्यादा कुछ खास नहीं किया है, मौका भी थोड़ा सा कम ही रहता है तो ट्राई नहीं करना है। रविचंद्रन अश्विन, भाई अश्विन बेस्ट प्लेयर है, काफ़ी समझदार प्लेयर है। लास्ट मैच में भी आपने देखा बैटिंग जैसे ही मिली, दो बॉल में दस रन बनाए और आउट हो गए और टीम को जीत दिलाने में काफ़ी महत्वपूर्ण भूमिका इन्होंने निभाई है। तो यहाँ पे देख सकते हो भाई बैटिंग से भी कुछ करेंगे, बैटिंग में कई बार प्रमोशन मिल जाता है, थर्ड डाउन भी आ जाते हैं और सेकंड डाउन भी एक बार आए हैं और साथ ही साथ बॉलिंग से एक दो विकेट ले जा सकते हैं। अश्विन डेफिनेटली आज के मैच में अच्छी चॉइस है। ट्रेंट बोल्ट के बारे में बात करें, ट्रेंट बोल्ट को यार फुटबॉल पसंद है, इनको जीरो टू बहुत पसंद है। जीरो टू से आप समझ रहे होंगे जीरो रन पे दो विकेट ये गिरा देते हैं, पहला ही ओवर लेके आते हैं, गुच्छे में विकेट ले जाते हैं। एक बार फिर से चांसेस है कि लखनऊ को कोई, लखनऊ के ओपनर्स को कोई अगर आउट करेगा तो बोल्ट पर पूरा मौका है, बोल्ट पहला ओवर लेके आएंगे। हो सकता है लखनऊ के ओपनर्स में से या तो काइल मेयर्स को ले जाएं, मेयर्स को सबसे बड़ा खतरा है। राहुल तो हालांकि थोड़ा सा शुरुआत में संभल के खेलते हैं, मेयर्स का विकेट डेफिनेटली बोल्ट निकाल सकते हैं शुरुआत में। देख सकते हो रिसेंट फॉर्म भी काफ़ी अच्छा चल रहा है, एक विकेट, दो विकेट, तीन विकेट इन्होंने निकाले हैं। संदीप शर्मा, भाई इस प्लेयर को सारे लोग इग्नोर करते हैं लेकिन कमाल के बॉलर हैं। क्यों कमाल के बॉलर हैं? धोनी वाला मैच याद होगा, सीएसके से मैच इनका था और लास्ट तीन बॉलों में छह रन चाहिए थे, धोनी डेफिनेटली उसको छक्का मार देते, लेकिन क्या कमाल की बॉलिंग इन्होंने की, कमाल की यॉर्कर्स डाली, बहुत बढ़िया बॉलिंग करते हुए नजर आ रहे हैं। पिछले मैचेस भी देखोगे दो विकेट एक विकेट निकाला हुआ है। संदीप शर्मा का क्या करना है, फर्स्ट बॉल में डेफिनेटली रख सकते हो, डेथ बॉलिंग डालेंगे, अदरवाइज फिर आप दूसरी वाली टीम के भी बॉलर्स रख सकते हैं। आज के मैच में ये भी अच्छा करेंगे, मैं आपको ऑलरेडी बता देता हूँ। युजवेंद्र चहल चहल को दोस्तों आपको पता ही है भाई, हमेशा पर्पल कैप की रेस में ऊपर ही रहते हैं, हर मैच में एक विकेट तो कम से कम निकाल ही लेते हैं। आज के मैच में दो तीन विकेट्स भी निकाल सकते हैं। चहल को डेफिनेटली टीम में रखना है और जीएल में कुछ टीम्स में कैप्टन भी सोच सकते हो, बढ़िया चॉइस है आज के मैच के अंदर। एडम जैम्पा इंडियन सर्फेसेस पे उतना ज़्यादा कारगर साबित नहीं होते हैं, तो जैम्पा हमारी टीम में नहीं है, एक आध विकेट ले सकते हैं, ज़्यादा उम्मीद इनसे भी नहीं है, तो जैम्पा फिलहाल हमारी टीम में नहीं रहने वाले हैं। बाकी किसी प्लेयर को दोस्तों अगर मौका मिलता है तो आपको टेलीग्राम पर मैं बता दूंगा किसे हमें ट्राई करना है, किसे हमें ट्राई नहीं करना है। अब दोस्तों आगे बढ़ते हैं और हम बात कर लेते हैं लखनऊ की पॉसिबल इलेवन के बारे में। लखनऊ की पॉसिबल इलेवन दोस्तों अगर हम देखें तो यहाँ पे आप देख सकते हैं लखनऊ भी काफ़ी अच्छा कर रही है सीजन, तो कोई भी चेंजेस फिलहाल तो देखने को नहीं मिलेंगे। अगर चेंजेस देखने को मिलते हैं तो आपको टेलीग्राम पे प्रोवाइड हो जाएंगे किसे ट्राई करना है। अब हम दोस्तों यहाँ से बात कर लेते हैं रिसेंटली फॉर्म की, किसका कैसा फॉर्म चल रहा है। KL Rahul भाई मिस्टर कंसिस्टेंट इन IPL अगर कोई है तो KL Rahul है, लगातार अच्छा करते हैं। इस साल उतना बेहतर नहीं किया है। लास्ट मैच का वीडियो उठा के देखोगे जो राहुल की टीम का मैच था, वीडियो में बोला हुआ था, क्लियरली बोला था आपसे कि भाई राहुल की आज 50 आने वाली है, एक 50 डेफिनेटली पेंडिंग है। राहुल ऐसे प्लेयर नहीं है कि लगातार पाँच से छः मैचेस हो जाएं और एक भी 50 नहीं आए। और लास्ट मैच में आपने देखा क्या हुआ, 74 रन्स किए, 50 के बाद भी बहुत बड़ा स्कोर किया। हमारी टीम के कैप्टन भी थे, एक तरफा हमने विन किया, सैम करन हमने वाइस कैप्टन किया था, पंजाब से वो मैच था, एक तरफा उसमें भी विनिंग की है। आज के मैच में राहुल का क्या करना है, फिर से कैप्टन की अच्छी चॉइस है, क्योंकि राहुल ऐसा प्लेयर है कि भाई जो लगातार अच्छा करता है। ऐसा नहीं है कि एक मैच में अच्छा कर दिया तो सेकंड में 50 नहीं आ सकती, सेकंड में भी 50 आ सकती है, थर्ड में भी 50 आ सकती है। तो राहुल एक बार फिर से बेहतरीन चॉइस है, टीम के कैप्टन भी है। एवरेज भी देख सकते हो, दो मैचेस खेले इस वेन्यू पे, 99 रन्स का एवरेज इनका है, ओवरऑल 47 का एवरेज है, काफ़ी बढ़िया इनका एवरेज है इतने सारे मैचेस के बाद। रिसेंट फॉर्म भी अच्छा चल रहा है, स्टार्ट मिल जाता है लेकिन बड़े स्कोर में तब्दील नहीं कर पा रहे थे, लास्ट मैच में बड़ा स्कोर भी कर दिया। एक बार फिर से राहुल बेहतरीन चॉइस है कैप्टन वाइस कैप्टन की। हालांकि ट्रेंट बोल्ट सामने देखने को मिलेंगे, हो सकता है थोड़ी बहुत गलती कर दें, लेकिन फिर भी राहुल थोड़े से समझदार प्लेयर हैं। चांसेस राहुल के कम है कि राहुल आउट हो जाए जल्दी से। अगर आउट भी होते हैं तो फिर भी डिसेंट स्कोर करके दे देंगे। तो राहुल एक बार फिर से कैप्टन की भी अच्छी चॉइस है। काइल मेयर्स, काइल मेयर्स भाई प्लेयर बहुत अच्छा है, 33 का एवरेज है, पांच मैचेस में 168 रन्स बनाए। हर मैच में इन्होंने भी बढ़िया किया है, शुरुआत के मैचेस में बड़े स्कोर भी किए थे, उसके बाद उतना बड़ा स्कोर नहीं कर पाए। आज के मैच में बोल्ट के सामने थोड़ा सा फंसते हुए नजर आ सकते हैं। साथ ही साथ सामने वाली टीम के पास क्वालिटी स्पिनर है, स्पिन स्पिनर्स अपना जाल बिछाने वाले हैं, या तो चहल इनको आउट कर सकते हैं, अश्विन भी देखने को मिलेंगे। साथ ही साथ अगर जैम्पा को मौका मिलता है तो जैम्पा भी मेयर्स के सामने देखने को मिलने वाले हैं। स्पिन को उतना अच्छा नहीं खेल पाते हैं, हो सकता है चहल इनका विकेट ले जाए, तो भाई मेयर्स आज के मैच में थोड़ा सा रिस्की मुझे लग रहे हैं। बॉलिंग का उतना मौका नहीं है, बॉलिंग इनकी ज़्यादा अच्छी है भी नहीं, तो बॉलिंग से तो विकेट नहीं ले जाएंगे। ओपनिंग आते हैं, थोड़ा सा डिफरेंट सोच रहे हो और अगर ड्रॉप करने का सोच रहे हो तो कर सकते हो, दूसरे प्लेयर्स के साथ भी जा सकते हो। दीपक हुड्डा, भाई दीपक हुड्डा में पिछले हर मैच में मैंने आपसे बोला है कि ये प्लेयर काफ़ी कमाल का है, लेकिन अभी तक परफॉर्मेंस नहीं आई है। कल राहुल का दिन था पिछले वाले मैच में, आज दीपक हुड्डा का दिन हो सकता है। आपको एटलीस्ट थर्टी प्लस रन्स करके दे सकते हैं, फिफ्टी भी मार सकते हैं। प्लेयर काफ़ी अच्छे हैं और सूर्य कुमार यादव भी फॉर्म में नहीं थे, एक मैच में फॉर्म में आ गए। लास्ट मैच में आपने दिनेश कार्तिक को भी देखा, वो भी फॉर्म में नहीं थे, वो भी फॉर्म में आ गए। तो कहीं ना कहीं जो क्वालिटी का प्लेयर होता है कहीं ना कहीं फॉर्म में आपको आता हुआ नजर आता है। दीपक हुड्डा आज एक बार फिर से प्लेइंग इलेवन में रहेंगे, फिर से आपको कुछ रन्स करके देने वाले हैं। हो सकता है आज दीपक हुड्डा की 50 आ जाए, दीपक हुड्डा को टीम में ले सकते हो। थोड़े से रिस्की जरूर है क्योंकि बहुत कम लोग इनके साथ मिलेंगे, फॉर्म अच्छा नहीं चल रहा है, लेकिन आज के मैच में चांसेस डेफिनेटली मुझे लग रहे हैं दीपक हुड्डा कमाल करने वाले हैं। साथ ही साथ कृणाल पांड्या के बारे में बात करें, भाई प्लेयर ने ठीक ठाक किया है, हर मैच में कुछ ना कुछ तो कर ही देते हैं और टीम में डेफिनेटली रखना है। क्यों रखना है? टीम थोड़ा सा बैटिंग में प्रमोशन दे रही है, सेकंड राउंड बैटिंग करने आ रहे हैं, स्टोइनिस के पहले मौका मिलता है, पूरन के भी पहले मौका मिलता है, एक आध मैच में बैटिंग से अच्छा कर सकते हैं, बॉलिंग में भी तीन से चार ओवर्स करते हुए नजर आते हैं। कृणाल पांड्या को भी टीम में रखना है, मौके के चलते रखना है। प्लेयर उतना ज़्यादा खास नहीं है क्योंकि आपने देखा बैटिंग से भी बहुत ज़्यादा नहीं किया है, बॉलिंग से भी नहीं किया है, एक मैच में तीन विकेट बस निकाले थे, उसके अलावा कुछ नहीं किया है। मौका ज़्यादा है इसलिए टीम में ट्राई कर लेना है। मार्कस स्टोइनिस भाई फॉर्म नहीं चल रहा है, लास्ट मैच में भी मैंने आपसे बोला था कि यार सिक्सटी वन जरूर बनाया, उसके पहले वाले मैच में सिक्सटी वन बनाए थे जो आरसीबी से मैच था, लेकिन फॉर्म बिल्कुल भी नहीं चल रहा है। उस मैच में भी एक कैच छूटा गया था, छूट गया था इनका, और इसके बाद इन्होंने बढ़िया पारी खेली थी। लास्ट मैच में भी पंद्रह रन पे आउट हो गए। तो आज क्या करना है, आज स्मॉल लीग में स्टोइनिस से बढ़िया चॉइस कृणाल पांड्या है, बॉलिंग भी करेंगे, बैटिंग भी थोड़ी सी ऊपर है। तो मार्कस स्टोइनिस फिलहाल तो टीम में हम नहीं ट्राई कर रहे हैं, ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हो। पूरन के बारे में दोस्तों बात करें तो प्लेयर बहुत ही शानदार है, रिसेंटली बहुत ज़्यादा इंप्रूव किया है, पिछले तीन से चार मैचेस देख सकते हो बहुत अच्छा किया है। लास्ट मैच में जीरो पे आउट हो गए। आज के मैच में क्या करना है, फर्स्ट बैटिंग में रख लेना है क्योंकि बैटिंग आ जाएगी, चेजिंग में उतना ज़्यादा मौका नहीं रहेगा, तो चेजिंग में फिर हम पूरन के साथ नहीं जाएंगे। और ऑलरेडी हमारे पास बटलर है, Sanju Samson है विकेट कीपिंग सेक्शन से, तो अगर हम तीन विकेट कीपर रख लेंगे तो फिर हम ऑलराउंडर को छोड़ना होगा, इसलिए पूरन फिलहाल स्मॉल लीग टीम में नहीं है। बदोनी को पास मौका बहुत कम है, बदोनी भी हमारी टीम में नहीं रहने वाले हैं। चलिए दोस्तों युद्धवीर सिंह चरक के बारे में बात करें, लास्ट मैच में मौका मिला था, दो विकेट निकाल के ले गए थे। आज के मैच में क्या करना है भाई, आज के मैच में मैं ऐसे प्लेयर को फिलहाल तो ट्राई नहीं करूंगा जिसने केवल एक ही मैच में अच्छा किया है और उसको हम दूसरे जो इंटरनेशनल प्लेयर हैं जो कई मैचेस में अच्छा कर चुके हैं उस पर प्रेफरेंस दें। आज के मैच में युद्धवीर सिंह चरक फिलहाल तो मेरी टीम में नहीं है। लास्ट मैच में मैंने आपसे बताया था आरसीबी के जो बॉलर थे विजय कुमार वैशक, उन्होंने उसके पहले वाले मैच में तीन विकेट निकाले थे। लास्ट मैच में मैंने आपसे बोल दिया था आज के मैच में थोड़ा सा कम चांसेस है कि विकेट्स निकाल के थे।
और उन्होंने आपने देखा सिर्फ एक ही विकेट निकाला, वो भी लास्ट में उनको मिल गया था। तो आज के मैच में युद्धवीर सिंह चरक के चांसेस थोड़े से कम है, फिलहाल टीम में नहीं है। आवेश खान को फर्स्ट बॉल में ट्राई कर सकते हो, फॉर्म तो कुछ खास नहीं चल रहा है, लेकिन डेथ ओवर्स के चलते एक आधा विकेट जरूर चटका लेते हैं। लास्ट के दो मैचेस में विकेट नहीं मिला है तो फर्स्ट बॉल में रखना है, बाकी नहीं रखना है। मार्क वुड के बारे में बात करें, भाई कमाल के बॉलर हैं और हर मैच में विकेट इनके पास रहते हैं, विकेट लेस बहुत ही कम हमें देखने को मिलते हैं। एक बार फिर से एक आध दो विकेट मार्क वुड के खाते में देखने को मिलने वाले हैं, या तो बटलर को आउट करेंगे या तो यशस्वी जायसवाल को आउट कर सकते हैं। डेथ ओवर में भी देखने को मिलते हैं, कई बार मिडिल ओवर्स में भी आ सकते हैं, तो मिडिल ऑर्डर बैट्समैन को भी आउट कर सकते हैं। रवि बिश्नोई आज के मैच में इंपॉर्टेंट प्लेयर होंगे, की प्लेयर होंगे, फॉर्म बहुत अच्छा चल रहा है। लास्ट मैच में भी आपने देखा रवि बिश्नोई को पंद्रह ओवर के बाद बॉलिंग कराई है, इसलिए लखनऊ वहाँ पर मैच नहीं जीत पाई है। आज के मैच में रवि बिश्नोई थोड़ा सा ऊपर बॉलिंग करेंगे, पूरे चार ओवर्स डालेंगे और विकेट्स ले जाएंगे। डेफिनेटली रवि बिश्नोई के खाते में आज एक से दो विकेट रहने वाले हैं। बहुत ही क्वालिटी का स्पिनर है, डेफिनेटली टीम में रख सकते हो। बाकी किसी प्लेयर को दोस्तों अगर मौका मिलता है तो आपको टेलीग्राम पे मैं बता दूंगा, क्विंटन डिकॉक को मौका मिलना चाहिए मेयर्स की जगह पे, लेकिन टीम क्या सोच रही है उस पर भी डिपेंड है। क्विंटन डिकॉक को खिलाना तो चाहिए, बाकी देखते हैं। यहाँ पे दोस्तों आगे मैं आपको बता देता हूँ, बाकी किसी प्लेयर को मौका फिलहाल तो नहीं मिल रहा है, मौका मिलता है तो टेलीग्राम पे आपको बता दूंगा किसे ट्राई करना है किसे नहीं करना है। अब हम दोस्तों देख लेते हैं प्लेयर बैटल, जिससे हमें पता चले किस प्लेयर के सामने कौन सा प्लेयर फंसता हुआ नजर आए। यहाँ पे दोस्तों बात कर लेते हैं LSG players versus RR bowlers के बारे में। KL Rahul ट्रेंट बोल्ट के बार ट्रेंट बोल्ट के सामने दो बार आउट हुए हैं, चहल ने एक बार आउट किया है, जैम्पा ने भी तीन बार आउट किया है। ये वाली बैटल देखने लायक होगी, KL Rahul versus Trent Boult कैसा खेलते हैं, इंटरनेशनल मैचेस में भी कई बार आउट किया है, लेकिन आज मुझे लग रहा है राहुल शुरुआत थोड़ी सी संभल के करेंगे। मेयर्स देख सकते हो, मेयर्स चहल के सामने फंसे हुए हैं, स्पिनर को बहुत ही गंदे तरीके से खेलते हैं, स्पिनर्स पर कई बार आउट हो जाते हैं। एक बार फिर से चहल मेयर्स को ले जा सकते हैं। दीपक हुड्डा के बारे में बात करें, चहल ने दो बार आउट किया है, होल्डर ने एक बार और जैम्पा ने एक बार, स्टोइनिस तीन बार जैम्पा ने आउट किया है। जैम्पा के सामने स्टोइनिस देखने को मिलेंगे अगर जैम्पा मैच में खेलते हैं। विकेट कई बार निकालें, एक बार फिर से विकेट ले जा सकते हैं। पूरन के सामने चहल एक बार आउट किया है, मैकॉय ने पांच बार उनको आउट किया है, ओबेड मैकॉय तो खेल नहीं रहे हैं तो पूरन को ज़्यादा खतरा है नहीं। क्विंटन डिकॉक के बारे में बात करें, चहल के सामने छः बार फंसे हुए हैं और चार बार अश्विन ने भी आउट किया है। क्विंटन डिकॉक अगर खेलते हैं तो चहल सामने आएंगे और हो सकता है आउट कर दें, लेकिन क्विंटन डिकॉक अगर खेलते हैं तो डेफिनेटली बढ़िया चॉइस होंगे, टीम में ट्राई कर सकते हो। यहाँ पे दोस्तों हमने देख लिया यहाँ पे प्लेयर बैटल के बारे में, आगे बढ़ते हैं और देख लेते हैं Rajasthan के प्लेयर्स ने एलएसजी के बॉलर्स पे कितना मारा हुआ है या कितना आउट हुए हैं। आवेश खान ने पांच बार आउट किया है जॉस बटलर को, ये देख के मैं थोड़ा सा शॉक हो रहा हूँ। आवेश खान ने जॉस बटलर को आउट किया है। आवेश खान को जॉस बटलर मारने को देखते होंगे और यहाँ पे देख भी सकते हो थर्टी एट रन केवल सत्रह बॉलों में बनाए और उसी उसी के चक्कर में कई बार आउट भी हुए। तो आवेश खान जॉस बटलर के सामने अगर होते हैं तो थोड़ा सा खतरा तो रहेगा, लेकिन मुझे लग रहा है जॉस बटलर का फॉर्म बहुत अच्छा है, आवेश खान का फॉर्म बहुत गंदा चल रहा है इस साल, तो आवेश खान की पिटाई होगी अगर जॉस बटलर के सामने आएंगे।
Sanju Samson को एक बार अमित मिश्रा ने आउट किया, एक बार आवेश खान ने आउट किया है, रियान पराग को एक बार आवेश ने आउट किया है, हेटमायर को रवि बिश्नोई ने दो बार आउट किया है, रवि बिश्नोई के सामने हेटमायर देखने को मिलने वाले हैं। तो यहाँ से दोस्तों क्या आउटपुट निकल रहा है, चहल ने लगभग सारे एलएसजी के प्लेयर्स को आउट किया है। चहल आज के मैच में इंपॉर्टेंट है। साथ ही अगर हम दोस्तों बात करें तो यहाँ पे मार्क वुड तो पहले नहीं थे, इसलिए मार्क वुड का नाम देखने को नहीं मिल रहा है। यहाँ से रवि बिश्नोई इंपॉर्टेंट है, रवि बिश्नोई भी सामने वाले बॉलर्स या बैट्समैन को आउट कर सकते हैं। ये हमें प्लेयर बैटर्स देखने को मिल रहा है। आगे बढ़ते हैं और दोस्तों देख लेते हैं जीएल में कैसे कैप्टन वाइस कैप्टन हमें करना है। हर मैच में जो भी डिफरेंट कैप्टन वाइस कैप्टन बता रहा हूँ वही मैच में कमाल करते हुए नजर आ रहे हैं। आज के मैच में भी कुछ ऐसा ही होने वाला है, आज के मैच में भी हम बात कर लेते हैं। दोस्तों जीएल में कैप्टन के बारे में अगर मैं आपको बताऊं तो यहाँ पे देख रहे हो जॉस बटलर बढ़िया चॉइस है आज के मैच में। मेयर्स के साथ भी काफी सारे लोग जाएंगे, KL Rahul भी अच्छी चॉइस है। इन तीनों को ज्यादा से ज्यादा टीम में ट्राई कर सकते हो। हालांकि मेयर्स को फिर भी थोड़ी सी कम टीम में आप ट्राई करना, बटलर और राहुल के साथ आप जा सकते हो मैक्सिमम टीम के अंदर। डिफरेंट कैप्टन भी बता देता हूँ जिसको कोई ट्राई नहीं कर रहा है, अगर आप उसको ट्राई करते हो तो डेफिनेटली काफी बढ़िया करके देंगे। रविचंद्रन अश्विन भाई प्लेयर थोड़ा सा इग्नोर हो रहा है क्योंकि लास्ट मैच में विकेट नहीं मिले हैं। बैटिंग से हालांकि एक चौका एक छक्का लगा दिया था, दस रन इन्होंने बना दिए थे। आज के मैच में अश्विन के चांसेस काफ़ी ज़्यादा हैं, अश्विन आपको कैप्टन बनते हुए भी नजर आ सकते हैं ग्रैंड लीग में अगर सोच रहे हो तो। युजवेंद्र चहल भाई टूर्नामेंट काफ़ी अच्छा जा रहा है, बॉलिंग से एक विकेट तो डेफिनेटली हर मैच में निकाल रहे हैं। आज के मैच में दो से तीन विकेट भी ले जा सकते हैं। साथ ही साथ ट्रेंट बोल्ट भी आज के मैच में अच्छी चॉइस है, इनको बहुत कम लोग ट्राई कर रहे हैं। अगर आप ट्राई करोगे ना डेफिनेटली काफ़ी ऊपर जाओगे। अब हम दोस्तों आगे बढ़ते हैं और देख लेते हैं लो सिलेक्शन परसेंटेज प्लेयर के बारे में जिनको कोई नहीं ट्राई कर रहा है। अगर आप ट्राई करते हो तो बहुत बेहतरीन आपकी टीम रह जाएगी। लास्ट मैच में भी बताया था Sanju Samson मैंने आपको नाम बताया था, उसके पहले वाले मैच में डेविड मिलर बताया था। लास्ट मैच में अगर उठाओगे तो हेटमायर भी मैंने आपको बताया था और उन प्लेयर्स को आपने देख लिया, कमाल की उन्होंने विनिंग्स करा के दी। Low selection Deepak Hooda, high risk, बहुत ज़्यादा रिस्क, फॉर्म बिल्कुल नहीं चल रहा है। आज के मैच में दीपक हुड्डा पे दाव खेल सकते हो। दीपक हुड्डा मुझे यहाँ से 50 रन्स करते हुए नजर आ रहे हैं। 50 नहीं करते हैं तो एटलीस्ट 30 प्लस रन्स कर देंगे और 30 प्लस भी करते हैं तो डिफरेंशियल बढ़िया चॉइस होंगे। रवि बिश्नोई लास्ट मैच में विकेट निकाला, उसके बाद भी पता नहीं क्यों लोग इनको कम से कम ट्राई कर रहे हैं क्योंकि बॉलिंग सेक्शन में और भी चॉइस हैं। रवि बिश्नोई के भी चांसेस आज काफ़ी ज़्यादा हैं और संदीप शर्मा भी काफ़ी कमाल की बॉलिंग कर रहे हैं। लोग थोड़ा सा इनको भी इग्नोर करते हुए नजर आ रहे हैं। क्यों इग्नोर कर रहे हैं? क्योंकि चॉइसेस थोड़ी सी ज़्यादा हैं। अगर डिफरेंट सोच पा रहे हो, फर्स्ट बॉल हो रही है तो फिर रवि बिश्नोई के साथ तो आपको डेफिनेटली जाना है, लेकिन संदीप शर्मा के साथ भी जा सकते हो। 40 से 50 परसेंट के बीच इन प्लेयर्स को लोगों ने टीम में ट्राई किया, आप अगर ट्राई करते हो तो डेफिनेटली ऊपर जाओगे। अब दोस्तों हम आगे चलते हैं और देख लेते हैं जीएल में कौन से फिक्स प्लेयर हमें ट्राई करना है। जीएल में एक टीम आपको नहीं बनानी है, एटलीस्ट 10 से 20 टीम बनानी है और वहां पे फिक्स प्लेयर कौन से हैं। यहाँ पे दोस्तों बात करें जॉस बटलर के साथ Sanju Samson wicket keeping section से आपके पास होंगे। राहुल को आपको रखना है, अश्विन और मेयर्स। मेयर्स को हालांकि दोस्तों मैं प्रेफर नहीं कर रहा हूँ आज के मैच में, ये गलती से मेयर्स ऐड हो गए। यहाँ पे चहल आपकी टीम में रहना चाहिए और मार्क वुड भी आपकी टीम में रहना चाहिए। बोल्ट यहाँ पे ला सकते हो, मेयर्स की जगह बोल्ट भी आपकी लगभग हर टीम में रहना चाहिए।
ये फिक्स प्लेयर हैं, इनको अगर ट्राई करोगे हर टीम में तो डेफिनेटली आपकी टीम काफ़ी बढ़िया करके देगी। और साथ में दोस्तों मैंने आपको बता ही दिया डिफरेंट प्लेयर किसे ट्राई करना है। आगे दोस्तों बढ़ते हैं और अब हम बढ़ते हैं टीम की तरफ। टीम में हमें क्या ट्राई करना है और किसे कैप्टन वाइस कैप्टन करना है, बढ़ते हैं आगे की तरफ। दोस्तों टीम के बारे में बात करेंगे उसके पहले बता देता हूँ यार बल्लेबाजी के बारे में। यहाँ पे दोस्तों प्रिडिक्टर वाला भी एक सेक्शन आपको देखने को मिलता है। मैंने शुरुआत में आपसे बोला था चार से पाँच तरीके पैसे कमाने के हैं, ये भी एक तरीका है। यहाँ पे क्या होता है, प्रिडिक्टर में सीधा आपको सिर्फ एक आंसर देना है यस और नो में। स्कूल में जाते हो, एग्जाम देते हो, ट्रू फॉल्स खेलते हो, खेलते नहीं हो, देते हो एग्जाम में ट्रू फॉल्स। ट्रू फॉल्स में काफ़ी ज़्यादा दोस्तों आपको इंटरेस्टिंग लगता है क्योंकि सिर्फ यस और नो में जवाब वहाँ पे भी देना पड़ता है। बीस मार्क्स मिलते हैं, पास हो जाते हो। यहाँ पे भी आपको सिर्फ यस और नो में जवाब देना है और पूरा पैसा कमा लेना है। क्या आपको लग रहा है कि Rajasthan आज का मैच जीत जाएगी? अगर हाँ आपको लग रहा है तो सिंपली यस पे टैप कर सकते हो, ऐसा कुछ इंटरफेस देखने को मिलेगा। मैं आपको ऐप ओपन करके भी बता दूंगा कैसे इसको खेलना है। साथ ही साथ दोस्तों मैं आपको बता देता हूँ काफ़ी बढ़िया पैसा आप इसके अंदर कमा सकते हैं। और अगर बल्लेबाजी के अंदर डेली खेलते हो तो आपको दोस्तों प्राइजेस भी मिल सकते हैं। अगर डेली खेल रहे हो आपको कुछ कॉइन्स मिलते हैं और जैसे जैसे आपका लेवल बढ़ता जाता है वैसे वैसे आपके पास कॉइन्स इकट्ठे होते जाते हैं। कॉइन्स जैसे ही आपके पास काफ़ी सारे इकट्ठे हो जाएंगे तो आप यहाँ पे क्या कर सकते हैं, आप यहाँ पे उनको क्लेम करके बाइक और कार तक जीत सकते हो। डिफरेंट काफ़ी सारे प्राइजेस हैं, आईफोन 14 भी जीत सकते हो, बहुत सारे प्राइजेस हैं। ये कैसे में मिल रहे हैं आपको, ना ही आपको स्मॉल लीग में ज़्यादा इन्वेस्टमेंट करना है, ना ही आपको सिर्फ ग्रैंड लीग खेलना है, उसके विनिंग नहीं है ये दोस्तों, सिर्फ आपको पॉइंट्स मिल रहे हैं, उनको क्लेम करके ये प्राइजेस जीत सकते हो। तो बल्लेबाजी का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। मेरा अच्छा प्रॉफिट हो रहा है, आपको भी अच्छा प्रॉफिट कमाना है तो बल्लेबाजी पर जरूर ट्राई करना। काफ़ी सारे ऑप्शन हैं यहाँ पे पैसा कमाने के। तो बल्लेबाजी का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, डाउनलोड कर सकते हो। अब हम दोस्तों आगे बढ़ते हैं और देख लेते हैं क्या मैंने टीम्स क्रिएट की है। चलिए दोस्तों टीम के बारे में बात करेंगे, उसके पहले बता देता हूँ यार टेलीग्राम का अभी तक पार्ट नहीं बने हो तो टेलीग्राम का पार्ट बन सकते हो। फाइनल टीम आपको यहीं पे मिलेगी पूरे ग्यारह प्लेयर्स के साथ और कैप्टन वाइस कैप्टन की बेस्ट चॉइस के साथ पूरी टीम आपको यहाँ पे मिलेगी। टॉस के बाद पिच की अपडेट भी आपको टेलीग्राम पे देखने को मिलती है और साथ ही साथ गिव अवे के विनर भी आपको टेलीग्राम पे अनाउंस होते हुए नजर आते हैं। गिव अवे के बारे में बता देता हूँ कैसे गिव अवे विन कर सकते हो। जो भी इस वीडियो पे फर्स्ट लाइक और फर्स्ट कमेंट करता है वो गिव अवे का विनर बनता है। तो इस वीडियो पे तो आप यहाँ तक आ चुके हो तो आप डेफिनेटली नहीं बन सकते, नेक्स्ट वीडियो पे बन सकते हो। उसके लिए क्या करना होगा, चैनल को लाइक कर देना और पहली बार आए तो सब्सक्राइब करके रखना। नेक्स्ट वीडियो से आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा, तो आप फर्स्ट लाइक और फर्स्ट कमेंट करके गिव अवे विन कर सकते हो। देख सकते हो सारे लोग गिव अवे के विनर विनर बन रहे हैं और सबको पैसा ट्रांसफर हो जाता है उसी दिन। तो गिव अवे का विनर बनना है, टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लो, फाइनल टीम भी आपको वहीं पे मिलेगी। अब दोस्तों हम यहाँ पे टीम के बारे में बात कर लेते हैं, क्या मैंने टीम क्रिएट करके रखी है। विकेट कीपिंग सेक्शन से भाई बटलर डेफिनेटली टीम में होंगे और Sanju Samson को भी मैं अपनी टीम में रखने वाला हूँ। Sanju Samson का फॉर्म भी अच्छा चल रहा है। पूरन का क्या करना है, पूरन को भाई फर्स्ट बैट में ट्राई कर लेना, अदरवाइज मत करना। बैटिंग आ जा रही है लेकिन बैटिंग ऑर्डर काफ़ी ज़्यादा नीचे है, तो मुझे लग रहा है अगर चेसिंग कर रही है एलएसजी तो फिर पूरन के चांसेस कम है, ऊपर वाले बैट्समैन चेस करते हुए नजर आएंगे। बैटिंग सेक्शन से बात करें, राहुल हमारी टीम में होंगे, एटमायर को फिलहाल लेके रखा है।
साथ ही साथ यशस्वी जायसवाल भी हमारी टीम में है। हालांकि दोस्तों यहाँ पे मैं एक रिस्क ज़रूर लूंगा, यशस्वी जायसवाल या हेटमायर की जगह दीपक हुड्डा को अपनी टीम में लूंगा। दीपक हुड्डा के आज हाई चांसेस लग रहे हैं। फिलहाल तो मैंने जायसवाल और हेटमायर को अपनी टीम में लिया है, या हेटमायर की जगह भी आप दीपक हुड्डा के साथ जा सकते हैं। दीपक हुड्डा आज के मैच में डेफिनेटली कुछ अच्छा करेंगे। ऑलराउंडर सेक्शन से बात करें, रविचंद्रन अश्विन हमारी टीम में होंगे। कृणाल पांड्या को मैंने लेके रखा है, मेयर्स को भी लेके रखा है। मेयर्स को दोस्तों क्यों लिया है, जबकि मैंने आपको वीडियो में बताया मेयर्स के चांसेस फेल होने के हैं, लेकिन स्मॉल लीग में फिर भी ले सकते हो क्योंकि चांसेस हैं कि थोड़ा बहुत तो कुछ कर ही देंगे और हो सकता है अगर बॉलिंग मिल जाए तो एक आधा विकेट ले जाएं। तो मेयर्स को फिलहाल मैंने लिया है। मेरा अगर मूड चेंज होता है, अगर फर्स्ट बॉल आ जाती है यहाँ पे आप देख रहे हैं Rajasthan की, तो फिर मेयर्स को मैं ड्रॉप भी कर सकता हूँ। सेकंड बैट में जरूर इनको ले लेंगे। बॉलिंग सेक्शन से बात करें, चहल हमारी टीम में होंगे, बोल्ट हमारी टीम में होंगे और मार्क वुड भी हमारी टीम में होंगे। रवि बिश्नोई के बारे में भी सोच सकते हो, बिश्नोई का टूर्नामेंट भी काफ़ी अच्छा जा रहा है, बिश्नोई भी विकेट ले सकते हैं। लेकिन बिश्नोई को अगर ड्रॉप, मुझे बिश्नोई का अगर लेना होगा तो मैं मेयर्स को ड्रॉप करूंगा और बिश्नोई के साथ जाऊंगा। बिश्नोई एक दो विकेट तो पक्का ले ही लेंगे, लेकिन मेयर्स के चांसेस आज थोड़े से कम नजर आ रहे हैं। यहाँ पे दोस्तों कैप्टन वाइस कैप्टन बता देता हूँ, राहुल मेरी टीम के कैप्टन होंगे और बटलर को मैंने वाइस कैप्टन किया है। राहुल मिस्टर कंसिस्टेंट है, IPL में बहुत अच्छा करते हैं, इसलिए मैंने इनको कैप्टन किया है। बटलर के साथ मैं वाइस कैप्टन जाऊंगा, बटलर भी अच्छा कर रहे हैं, राहुल भी अच्छा कर रहे हैं। आज राहुल के चांसेस थोड़े से और मुझे ज़्यादा लग रहे हैं। टीम दोस्तों आप देख सकते हो इस तरीके की कुछ टीम होगी। बाकी फाइनल टीम तो आपको टेलीग्राम पर ही मिलेगी। चेंजेस यहाँ पे करना चाह रहे हो तो दीपक हुड्डा को अपनी टीम में रख लेना, हेटमायर या जायसवाल की जगह, और मेयर्स की जगह दोस्तों आप रवि बिश्नोई को ट्राई कर सकते हो। अब दोस्तों मैं आपको बता देता हूँ बल्लेबाजी के अंदर मैंने क्या टीम बना के रखी है, किसके चांसेस यहाँ पे मुझे लग रहे हैं और कौन से प्लेयर को कैप्टन वाइस कैप्टन मैंने यहाँ पे ट्राई किया है। यहाँ पे दोस्तों टीम देखते हैं, लखनऊ वाला जो मैच है और टीम मैंने ऑलरेडी बना के रखी है। राहुल को मैंने कैप्टन किया है और बटलर को वाइस कैप्टन किया है। दीपक हुड्डा को इस ऐप के अंदर फिलहाल मैंने लेके रखा है। बाकी प्लेयर्स भी आप यहाँ पे देख सकते हैं। कोई भी अगर चेंज होगा टेलीग्राम पे आपको मिल ही जाएगा। टेलीग्राम चैनल आपने ज्वाइन ऑलरेडी कर ही लिया होगा। यहाँ पे प्रिडिक्टर वाला भी बता देता हूँ कैसे खेलना है। ये आप क्वेश्चन देख सकते हैं Rajasthan वाला मैच। अगर आपको लग रहा है यस तो सिंपली यस पे टैप करना है। मैचेस चेक करना है। 5.50 की क्वांटिटी के प्राइस पर इतनी सारी क्वांटिटीज आपको देखने को मिल रही है, इतने सारे मैचेस आपको देखने को मिल रहे हैं। क्वांटिटी इंक्रीज करना, एटलीस्ट हंड्रेड क्वांटिटी रखना, यहाँ पे डन पे ओके करना और देख सकते हो इतना इन्वेस्टमेंट इतना रिटर्न मिल रहा है। रिटर्न मतलब क्या है, इतना प्रॉफिट हो रहा है। टोटल अगर आप देखोगे तो 550 के आपको 1000 मिल जाएंगे और इतना आपको प्रॉफिट है। क्या क्या किया है आपने? आपने सिर्फ इतना बताया Rajasthan मैच जीत जाएगी क्योंकि स्ट्रॉन्ग टीम है। ना ही पूरे 11 प्लेयर्स बताए, ना ही आपने कैप्टन वाइस कैप्टन बताया, सिर्फ इतना सा बताया और पूरा पैसा कमा लिया है। तो प्रेडिक्टर पे दोस्तों डेफिनेटली ट्राई करना। इसके अलावा और भी बहुत सारे क्वेश्चंस आपको इंक्लूड होते हुए नजर आएंगे मैच के टाइम पे। मैच के टाइम पे भी काफ़ी सारे क्वेश्चंस के आप जवाब दे सकते हैं और पैसा कमा सकते हैं। प्रेडिक्टर पे ट्राई कर लेना, BalleBaazi का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया, BalleBaazi को डाउनलोड आप कर सकते हो। इसके अलावा टेलीग्राम चैनल के बारे में फिर से बता देता हूँ, फाइनल टीम आपको टेलीग्राम पे मिलेगी, तो टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लेना। और अगर वीडियो में कुछ भी इन्फॉर्मेशन लगा है और मज़ा आया है या अच्छा लगा है, जो भी आपको कुछ लगा है, तो वीडियो को लाइक कर सकते हो। चैनल पे पहली बार हो तो सब्सक्राइब कर लेना। नेक्स्ट मैच में भी गिव अवे, उसका भी विनर आप बन सकते हैं। साथ ही साथ लगातार IPL के हर मैच के वीडियो भी आपको प्रोवाइड होंगे, तो वीडियो को लाइक कर सकते हो, चैनल को सब्सक्राइब करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you and thank you so much.